Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज की वीडियो में मैं आपके साथ फाइव ओपन हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर कर रही हूँ और इसमें मैंने डिज़ाइनर Hair clips का यूज़ किया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आप अपने बालों को खुला छोड़कर किस तरह से इन डिज़ाइनर क्लिप्स का यूज़ कर सकते हैं। ये पांचों हेयर स्टाइल बनाने बहुत ही ज़्यादा इजी हैं, सिर्फ कुछ सेकंड में ही आप इन्हें बना सकते हैं। इन्हें बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो गाइज़, वीडियो को शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए Friends, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, आज की वीडियो में मैंने ये वाले क्लिप्स का यूज़ किया है। इसे मैंने अपने लोकल मार्केट स्टोर से बाई किया है। जस्ट फिफ्टी रुपीज़ में मैंने ये पेयर लिया है। आप कोई भी डिज़ाइनर हेयर क्लिप का यूज़ कर सकते हैं जो आप यूज़ करना चाहते हैं। तो गाइज़, कोई भी हेयर स्टाइल करने के लिए या, या फिर आपको खुले बाल भी छोड़ने हैं तो सबसे पहले सभी टैंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कीजिए। आपके बाल बिल्कुल मैनेजेबल होने चाहिए। ये नहीं है कि आपके बाल काफ़ी मैसी हैं या फिर बड़े मतलब रफ़ रफ़ से हैं। आपके बाल बिल्कुल मैनेजेबल होने चाहिए। आप चाहे तो सीरम का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप अपने बालों को स्ट्रेट भी कर सकते हैं। तो देखिए गाइस, सारे टैंगल्स को मैंने अच्छी तरह से रिमूव कर लिया है। तो ये जो ओपन हेयर स्टाइल है, इसे आप घर पर भी करके रख सकते हैं या फिर आपको कॉलेज जाना है या फिर कोई भी पार्टी में जाना है तो आप ये हेयर स्टाइल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने साइड से इस तरह से बाल लिए हैं। आपके बालों में टैंगल्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। अगर आपके बालों में टैंगल्स होंगे या फिर ऑयल लगा हुआ होगा तो आपके बाल खुले छो-, छोड़े हुए बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे, इसलिए आपके बाल बिल्कुल ऑयल फ्री होने चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि फ्रंट के बालों को मैंने कुछ इस तरह से लिया है। मैंने बालों को रोल भी नहीं किया और मैंने पफ भी नहीं किया है। सिंपल मैंने बस साइड से बाल इस तरह से लिए हैं। और यहाँ पर मैंने ये जो डिज़ाइनर हेयर पिन है ये मैंने लगा लिया है। आप चाहे तो एक पिन का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो क्लिप्स लगाए हैं। मैंने सेम पेयर लिया है। आप चाहे तो इसे एक मतलब साइज़ में ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है तो आप एक भी लगा सकते हैं। तो मैंने इस तरह से ये दो क्लिप्स लगाए हैं और ऐसे ही आप बालों को खुला छोड़ सकते हैं। आप देखिए ये ओपन हेयर स्टाइल कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। आप इसे किसी भी पार्टी फंक्शन में कर सकते हैं, घर पर करके रख सकते हैं। इससे आपकी जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी, सिंपल यूनिक लुक लगेगी। तो सेकंड हेयर स्टाइल तो मेरा फेवरेट है, मुझे ये वाला हेयर स्टाइल करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इससे ना आपकी जो लुक है वो बिल्कुल कॉलेज गोइंग वाल-, कॉलेज गोइंग गर्ल वाली लुक लगती है। मतलब कि बहुत आप आपकी लुक बड़ी अच्छी आती है। मुझे ये हेयर स्टाइल पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि पाँचों हेयर स्टाइल में से आपको कौन सा हेयर स्टाइल सबसे अच्छा लगा और मेरे पर कौन सा हेयर स्टाइल ज़्यादा सूट कर रहा है, तो प्लीज़ मुझे ये ज़रूर बताना। तो देखिए गाइज़, इस तरह से Hair clips का यूज़ करने से आपकी लुक कितनी ज़्यादा अच्छी लगती है। मुझे ये वाला हेयर स्टाइल बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आपकी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। सिंपल सी आप न्यूड लिपस्टिक का यूज़ कर सकते हैं, काजल का यूज़ कर सकते हैं और आप ये वाला हेयर स्टाइल कीजिए। इसके साथ चाहे आप सूट वेयर कीजिए, चाहे जीन वेयर कीजिए, आपकी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी। बहुत ही आप, आपके जो बाल है वो बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। आप चाहे तो किसी सीरम का यूज़ भी कर सकते हैं, उसके यूज़ से मतलब आपके बाल काफ़ी ज़्यादा मैनेजेबल लगेंगे। तो थर्ड हेयर स्टाइल आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने कॉम्बिंग की और मैंने फ्रंट के बाल लिए हैं। जो हमारे फ्रंट के बाल होते हैं, जो हमारे पफ हेयर्स होते हैं, जिसमें हम पफ करते हैं फ्रंट के हेयर, वो मैंने लिए हैं। आप चाहें तो पफ भी बना सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर पफ नहीं बनाया। सिंपल ही मैंने बस फ्रंट के बाल लिए हैं और मैंने ये Hair clips का यूज़ किया है। एक मैंने राइट राइट साइड से लगाया और दूसरा मैंने लेफ़्ट साइड से लगाया है। बिल्कुल सिंपल हेयर स्टाइल है। बाकी के बालों को आप खुला छोड़ सकते हैं, चाहे तो पॉनीटेल भी कर सकते हैं और चाहे तो ब्रेड भी बना सकते हैं। तो देखिए ये वाला हेयर स्टाइल भी कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। ये जो क्लिप्स है ना, इसे आप इजीली अपने लोकल मार्केट स्टोर से बाय कर सकते हैं। ट्वेंटी रुपीज़ में आपको एक पीस मिल जाता है। मैंने पेयर लिया है, फिफ्टी या फोर्टी रुपीज़ में मैंने पेयर लिया है। बहुत ही ज़्यादा सुंदर सुंदर इसमें डिज़ाइन अवेलेबल है। अमेज़ोन में भी ऐसे क्लिप्स अवेलेबल है, आप चाहे तो देख सकते हैं, फ्लिपकार्ट पे भी। तो फोर्थ हेयर स्टाइल अब मैं करने लगी हूँ। तीन हेयर स्टाइल मैंने आपको करके दिखा दिए हैं। फोर्थ हेयर स्टाइल के लिए मैं साइड से इस तरह से बाल ले रही हूँ। अब मैं जो ये मेरे साइड के बाल है ना, इन इसमें मैं थोड़ा सा रोल करके ना पफ बनाऊँगी। इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है और इससे भी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। आप चाहे तो सेंटर पार्टीशन करके ना दोनों साइड से रोल बनाकर भी क्लिप्स का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए सिर्फ मैंने थोड़ा इसे थोड़ा सा एक ही रोल बनाया है और मैंने ऐसे पफ बना लिया है और मैंने क्लिप्स का यूज़ किया है, दोनों क्लिप्स का। बाद में आप अपने पफ को सेट भी कर सकते हैं। आप चाहें तो दूसरे टिक टैक पिन से इसे अच्छी तरह से पहले सिक्योर करके उसके ऊपर ये वाले डिज़ाइनर क्लिप्स का यूज़ भी कर सकते हैं। बाद में आप अपने पफ को अपने आ, मतलब अच्छी तरह से सेट कर लीजिए। ये भी हेयर स्टाइल किया हुआ बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। मार्केट में ना आपको बड़े सुंदर सुंदर इस तरह के क्लिप्स मिल जाएंगे। इनमें काफ़ी अच्छे अच्छे डिज़ाइन भी हैं, कलर्स भी अवेलेबल हैं। तो मुझे ये ना ये वाला कलर बहुत अच्छा लगा था तो मैंने ये वाला कलर लिया है। किसी भी तरीके से आप हेयर स्टाइल बना सकते हैं। तो देखिए ये वाला हेयर स्टाइल भी कितना ज़्यादा सुंदर है और इसे करना भी कितना ईजी है। तो अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ।
चार मैंने हेयर स्टाइल आपको करके दिखा दिए हैं। Fourth hair style, fifth hair style अब मैं करूँगी। इसे भी करना बहुत ज़्यादा आसान है। पॉनीटेल सिंपल मुझे हाई पॉनीटेल करनी है। आप घर पर ऐसे पॉनीटेल करके रख सकते हैं, बहुत इजी है। हर कोई, हर गर्ल, हर गर्ल्स की ये फेवरेट फेवरेट हेयर स्टाइल है पॉनीटेल। तो सिंपल मैं हाई पॉनीटेल कर रही हूँ। गर्मियों में आप इस तरह से हाई पॉनीटेल करके रख सकते हैं, इससे भी लुक बहुत अच्छी आती है। तो मैं यहाँ पर हाई पॉनीटेल कर रही हूँ और यहाँ पर मैं ना मोटे वाले रबड़ बैंड का यूज़ कर रही हूँ। इस रबड़ बैंड के यूज़ से ना आपकी पॉनीटेल की लुक जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। बिल्कुल हाई पॉनीटेल आप कीजिए। तो देखिए इस तरह से मैंने हाई पॉनीटेल की है और साइड पे ना मैं यही वाले डिज़ाइनर क्लिप्स का यूज़ करूँगी। आगे से आप बालों को निकाल सकते हैं, फ्लिक्स आप निकाल सकते हैं, बालों में ऐसे इस तरह से थोड़ा सा बाउंस दे सकते हैं। तो अब मैं यही Hair clips का यूज़ कर रही हूँ। इस तरह से मैं साइड पे ये क्लिप्स लगा रही हूँ। तो देखिए इससे भी मतलब हेयर स्टाइल कितना ज़्यादा सुंदर लगता है, पॉनीटेल की बिल्कुल लुक ही चेंज हो जाती है। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको मेरी ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपको पांचों हेयर स्टाइल में से कौन सा हेयर स्टाइल सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मुझे ये भी ज़रूर बताना। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूँगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.